आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो इस क्वेश्चन में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर बोल रहा है कि दो रेल्स हैं, ठीक है? ए बी ये रेल है ए बी और सी डी और सेपरेटेड है वन मीटर उनके बीच के जो डिस्टेंस है क्या है? वन मीटर एक हॉरिजॉन्टल यहाँ पर मेटल रॉड है, जिसकी लेंथ एल है, ठीक है? और उसका वेट दे रखा है हमें कितना है? मास दे रखा है पॉइंट टू किलोग्राम सो यहाँ पर और इस तरह से आर वन आर टू यहाँ कनेक्टेड है। तो ये रॉड क्या है? विदाउट फ्रिक्शन ये क्या है? फ्रिक्शन विदाउट फ्रिक्शन ये स्लाइड कर सकता है इस पर, दोनों रेल पर स्लाइड कर सकता है, ठीक है? तो यहाँ पर बोल रहा है जो magnetic field है हॉरिजॉन्टल magnetic field एक यहाँ पर है, जिसकी इंटेंसिटी दे रखा है पॉइंट सिक्स टेस्ला है, ठीक है? और वो परपेंडिकुलर है प्लेन और रेल के, ठीक है? प्लेन और रेल दोनों के परपेंडिकुलर है। सो यहाँ पर बोल रहा है कि it is observe that the terminal velocity is attained जो terminal velocity है वो अटेंड करता है कौन? ये रॉड जो है, ठीक है? सो जो पावर डिसिपेट हो रहा है R1 और R2 से, दोनों रेजिस्टेंस जो लगे हैं, उससे कितना हो रहा है? R1 से हो रहा है पॉइंट सेवन सिक्स वाट का और R2 कर रहा है point sorry one point two watt का, ठीक है? सो हमें फाइंड करना है कि वो terminal velocity क्या थी जिस वेलोसिटी पर ये दोनों इतने इतने वाट का आ, जो है पावर डिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है? और उसकी आ, हमें R1 और R2 की वैल्यू भी फाइंड आउट करनी है यहाँ पर। तो यहाँ पर दो चीज़ें हमें फाइंड आउट करनी है, ठीक है? तो इसका हमने इक्विवेलेंट सर्किट यहाँ पर देख सकते हैं बना लिया है यहाँ पर। यहाँ पर हम सपोज करके चल रहे हैं कि जो एल लेंथ है, ठीक है, ई एफ उसका नाम दिया है हमने, ई एफ में हम मान लेते हैं वो मिडिल में है, मिडिल में कहीं अभी यहाँ पर है, मतलब ए ई और ई बी दोनों इक्वल है, ठीक है, इक्वल डिस्टेंस है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम यहाँ सपोज करके चल रहे हैं कि जो ई एफ है, मतलब जो एल लेंथ का रॉड है, मेटल रॉड है, उसमें एक हम फिक्सियस बैटरी की यहाँ पर हम मान सकते हैं, मान लिया है कि एक, एक बैटरी लगी हुई है, ठीक है, जिसका पोटेंशियल ई है। तो इसमें क्या होगा, इससे हम यहाँ पर देख सकते हैं कि magnetic field की डायरेक्शन क्या है, हॉरिजॉन्टल है, जो कि परपेंडिकुलर है रेल और आ, इसके वेलोसिटी के, ठीक है, प्लेन के, रेल और प्लेन दोनों के क्या है, परपेंडिकुलर है। तो जो लेंज का लॉ अगर यहाँ पर लगाएं तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड की सॉरी जो करंट की डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, वो डायरेक्शन होगी इस डायरेक्शन, मतलब इसके लिए यहाँ से जो है पॉजिटिव एंड और नेगेटिव एंड है, तो यहाँ से जो बैटरी है यहाँ से इस तरह से करंट इस डायरेक्शन में फ्लो होना स्टार्ट होगी R1 के लिए, और R2 के लिए यहाँ पर I2 यहाँ पर फ्लो हो रही है। तो हम देख सकते हैं इस तरह से करंट फ्लो होगी दोनों में, और यहाँ पर टोटल करंट जो आएगी वो क्या आएगी, I1 plus I two, जो ई एफ में फ्लो हो रही है, ठीक है, I one plus I two flow हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, यहाँ पर एक पॉइंट है, मिड पॉइंट इसका हम ले रहे हैं जो कि रॉड का है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा रॉड की वजह से जो वेट लग रहा है नीचे की तरफ क्या है, एम जी, और उसको बैलेंस कर रहा है फोर्स, वो कौन सा होगा, वो फोर्स है magnetic field into current into length of the metal rod, ठीक है। सो यहाँ पर हम क्या करेंगे, कैलकुलेट कर लेंगे कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है दोनों में वो क्या होगा, उसको निकालना है हमें, ठीक है। तो उसके लिए पहले हम ये कर लेते हैं कि इंड्यूस्ड ईएमएफ तो लेट्स से ई है, जो कि हम बैटरी मान के चल रहे हैं, बैटरी लगा रखे हैं उसकी जगह पर। तो यहाँ पर एक चीज़ हम कर सकते हैं, यहाँ पर हम हमें एक चीज़ दे रखा है कि दोनों दोनों पावर जो डिसिपेट कर रहे हैं वो कितना है, पॉइंट सेवन सिक्स और वन पॉइंट टू वाट, ठीक है। तो वही हम यहाँ पर लिख लेते हैं। Let's say P one equals to हमारे पास है, पी इक्वल्स टू होता है E into I, V into I होता है, तो I one आएगा इसके लिए, क्योंकि आर वन से आर वन डिसिपेट कर रहा है। और ये हमें दे रखा है कितना, ये दे रखा है ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स वाट, ठीक है। इसी तरह पी टू दे रखा है, पी टू कितना है हमारे पास, ई आई टू है, और ये हमारे पास है वन पॉइंट टू वाट, ठीक है। ये हमें गिवन है यहाँ पर। तो यहाँ पर इन दोनों को क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे एक दूसरे से। यहाँ पर रेशियो ले लेते हैं इन दोनों का, P one over P two ले लेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा, ई से ई कैंसिल आउट हो जाएगा, ये हो जाएगा I one over I two, ये इक्वल आ जाएगा zero point seven six divide by हो जाएगा वन पॉइंट टू, या इसको हम लिख सकते हैं इस तरह से, ये हो जाएगा I one equals to आ जाएगा हमारे पास I two into zero point seven six divide by हो जाएगा वन पॉइंट टू। ये इक्वेशन फर्स्ट हुई हमारी, ठीक है। इसको हमने इक्वेशन फर्स्ट मान लिया। पहले हम करंट यहाँ पर कैलकुलेट कर लेंगे तो हमें रेजिस्टेंस निकालने में बहुत ईजी होगा, क्योंकि और साथ साथ हम इंड्यूस्ड ईएमएफ भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, हमारे पास ये इक्वेशन आ गई, I one और आई टू में एक रिलेशन हमें मिल गया है, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि ये जो रॉड है ये terminal velocity अचीव कर चुका है, ठीक है, अटेन कर चुका है। तो उस टाइम पर क्या होगा, जब terminal velocity अटेन कर लेगा तो जो फोर्स लग रहा है इस रॉड पर, उसकी, उसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, जीरो हो जाएगा। जो टोटल नेट फोर्स है इस रॉड पर क्या हो जाएगा, नेट फोर्स, नेट फोर्स हो जाएगा हमारा ज़ीरो। तो ज़ीरो हो जाएगा तो हमारा ये जो दोनों बैलेंस फोर्स है इसको हम लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब ये हो जाएगा, ये फोर्स इक्वल हो जाएगा एम जी के। तो इसको हम लिख लेते हैं यहाँ पर, इस तरह से हम लिख सकते हैं, जो B into I one I two है, B into I one plus I two है, ठीक है, ये इक्वल है हमारा एम जी के, ठीक है, ये इक्वल हमारा एम जी के हो जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा, यहाँ इसके साथ साथ एल भी है, ठीक है, लेंथ है इसका एल, एल लेंथ है। तो यहाँ से आ जाएगा हमारा I one plus I two equal आ जाएगा हमारा, ये होगा एम जी डिवाइड बाई हो जाएगा बी इंटू एल के। सो यहाँ से वैल्यू पुट कर देते हैं, एम की वैल्यू हमें दे रखा है, इसका मास कितना है रॉड का, वो दे रखा है पॉइंट टू किलोग्राम, ठीक है। और जी की वैल्यू होगी, हम यूज़ करेंगे यहाँ पर 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, जो कि ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन होता है, ठीक है। बी की वैल्यू हमें दे रखी है पॉइंट सिक्स टेस्ला और मल्टीप्लाई बाई हो जाएगा, लेंथ दे रखा है वन मीटर, तो वन। सो यहाँ से इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा I one plus I two और ये इक्वल आएगा हमारे पास फोर्टी नाइन डिवाइड बाई हो जाएगा फिफ्टीन एम्पियर के, फिफ्टीन एम्पियर के। ये इक्वेशन सेकंड हो गई हमारी। तो यहाँ पर फ़र्स्ट और सेकंड इक्वेशन दो हो गए। अब दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे। यहाँ लिख सकते हैं इस तरह से, from first and second, first and second को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा आई टू इक्वल्स टू आ जाएगा टू एम्पियर, ठीक है, या इसको लिख सकते हैं टू एम्पियर, और आई वन इक्वल्स टू हमारे हमारे पास आ जाएगा, वो होगा nineteen point nineteen divide by fifteen ampere, या इसको लिख सकते हैं नाइनटीन बाई फिफ्टीन ए, ठीक है, एम्पियर। तो यहाँ पर I one I to की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली है, ठीक है। तो जो ई एम एफ है, ई है, जो बैटरी हमने जो लगा रखी है, एज्यूम करके रखा है, जो फिक्सिस बैटरी बैटरी है यहाँ पर, उसकी जो पोटेंशियल डिफरेंस है, मतलब वोल्टेज है उसका, वो आ जाएगा यहाँ से ई इक्वल्स टू हो जाएगा zero point six seven, sorry sorry zero point seven six divide by हो जाएगा नाइनटीन डिवाइड बाई फिफ्टीन। ये क्या है, ये आर की वैल्यू है, ठीक है, और ये हमारे पास करंट है, ठीक है। तो ये आ जाएगी हमारे पास zero point six, zero point six volt, ठीक है। तो जो बैटरी हम एज्यूम करके चल रहे हैं उसकी पावर कितनी है, उसका वोल्ट कितना है, कितने वोल्ट की बैटरी है, सिक्स पॉइंट सिक्स वोल्ट की। तो अब हम यहाँ से निकाल सकते हैं जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा उसके मूव करने की वजह से जब जब रॉड मूव करेगा तो जो इंड्यूस्ड ईएमएफ डेवलप होगा वो क्या होगा, वो होगा ई इंटू होगा बी वी एल। ये होता है बी, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, तो बी इंटू we और इंटू एल। ये वी क्या है, वे terminal velocity है, तो इसको वी टी हम लिख सकते हैं। सो यहाँ से आ जाएगा वी टी इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास, ठीक है, terminal velocity है, ये हो जाएगा ई डिवाइड बाई हो जाएगा बी इंटू एल के। सो यहाँ से आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स और डिवाइड में हो जाएगा हमारे पास बी एल, बी की वैल्यू हमारे पास दे रखी है पॉइंट सिक्स और एल की वैल्यू है वन मीटर, तो ये हमारे पास आ जाएगा वन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो ये हमने कैलकुलेट कर लिया है, फर्स्ट पार्ट का आंसर आ गया हमें। हमें निकालना था terminal velocity की वैल्यू क्या होगी, तो terminal velocity होगी वन मीटर पर सेकेंड, ठीक है। वन मीटर पर सेकेंड की स्पीड से जो है वेलोसिटी से मूव कर रहा है रॉड, और हमें अब निकालना है आर वन और are to की वैल्यू। तो आर वन की वैल्यू निकालेंगे तो हमारे पास I one की वैल्यू पता है हमें, तो हो जाएगा E upon I one, E divide by I one, तो यहाँ से आ जाएगा zero point six divide by I one क्या है हमारे पास नाइनटीन बाई फिफ्टीन, तो ये आ जाएगा कैलकुलेट करके ज़ीरो पॉइंट फोर सेवन ओम। और इसी तरह are to आ जाएगा हमारे पास, वो होगा E divide by I two, so ये आ जाएगा हमारे पास ज़ीरो पॉइंट सिक्स डिवाइड बाई हो जाएगा आई टू आई टू की वैल्यू कितना है? टू एम्पियर तो ये आ जाएगा पॉइंट थ्री ओम, ठीक है? तो हम देख सकते हैं आर वन की वैल्यू बड़ी है और आई टू की वैल्यू छोटी है। तो हमने तीनों चीज़ें कैलकुलेट कर ली है। आर वन आई टू की वैल्यू भी हमने कैलकुलेट कर ली, जो कि आई है point seven four seven ohm और पॉइंट थ्री ओम और teminal velocity की वैल्यू आ गई है वन मीटर पर सेकेंड तो हमें यही कैलकुलेट करना था, ठीक है?
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।